हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल इंप्रूफ यूर नॉलेज में आप से भी का स्वागत है फ्रेंड्स आज मैं खर्पे मिक्सर जार में मौश्रमी जूश बना के दिखाने वाली हूँ ये बनाना बहुत है आशान है तो आप इस वीडियो को लाइट तक देखिए और मेरे चैनल को लाइट सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए तो चलिए हम खटाखट इसे बनाना शुरू करते हैं मौश्रमी का जूश बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक किलो मौश्रमी लिया है मौश्रमी ताजी होनी चाहिए पेर पे तैयार होनी चाहिए तो उससे अच्छा रस निकलता है हम आपको काटने का तरीका बता रहे हैं तो सबसे पहले हम उपर के पॉइंट्स को काट देंगे और नीचे के यानि कि यहाँ पे उसका जो जड़ होता है लगा होता है जहां से हम तोड़ते हैं वो होता है और यह नीचे वाला हिस्सा बीच में हम इसे पांच से साथ कट ऐसे डाल देंगे बड़ा मौशमी हो तो ज़्यादा डालिए छोटा हो तो कम डालिए अब हम छोड़ी के मदद से ही इसका एसकीन निकालेंगे तो ऐसे हम पकटते हुए आप देख सकते हैं आचानी से इसकीन निकल जाती है तो ये रहा अपना छिलका हटाने का तरीका हमने सभी मौशमी के छिलकी हटा लिये हैं आप देख सकते हैं इतना छिलका हटाने में हमें दो मिनट लगा है तो यहाँ पे हमने मिक्सर का जूसर जाड लिया है जूसर जार में यह धकन होता है जिससे प्रेस करते हैं और यह जाली होता है तो सबसे पहले हम इसमें जाली को फीट कर देंगे हमने इसमें इसकी जाली फीट कर दी है अब हम इसमें मौसमी को ऐसे दो टुकड़ा करके डालेंगे इससे क्या होता है जूस असानी से निकल जाता है अगर आपके पास ऐसा जूसर जार नहीं है तो मौशमी का बीज निकाल दीजिए फिर आप उसमें डालिए तो हमें एक बाड़ में जितना आएगा उतना हम मौशमी काट काट के डाल देंगे अब चलिए हम मिक्सर के तरफ चलते हैं मिक्सर के हम अपना जार सेट कर देंगे अच्छे से लॉप कर देंगे इसको और उपर से यह जो धकन है जिस्ते हम यह प्रेस करते हैं वो डाल के फिर हम धकन लगा देंगे तो आप देख सकते हैं अपना मिक्सर जार डेडी है अब हम तो आप देख लीजिए यहां पे अपना फ्रेस्ट जूस तैयार है उपर का धकन खोड़के मैं आपको दिखाती हूं यहां पे इसके जो अंदर वाले रेसे बचते हैं वो बचे हैं तो चलिए हम इसको शर्व करके ग्लास में दिखाते हैं तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं एक किलो मौशम्मी से हमने शाड़े शाट सो ग्राम जूस तैयार किया है यह अपना एक्ताब फ्रेस्ट जूस तैयार है चलिए हम इसे सर्व करके आपको दिखाते हैं यहाँ पर हमने काज की ग्लास ले रखा है और इस टेनर में हम इसे शांती हुए सर्व करेंगे तो फ्रेंट्स आपने देख लिया मिक्सर जाड़ में मौशम्मी यूस बनाना कितना आशान है यह बिल्कुल फ्रेस्ट जूस तैयार हुआ है कोई भी आईश का मिलावट नहीं है न शक्कर मिलाया गया है चाहे आप बच्चों को दीजिए या बीमार को दीजिए रुडे को दीजिए कोई नुक्षान नहीं करेगा हाँ अपने मन पसंद ठंडा पीना चाहते हैं तो आईस क्यूब डालिए काला नमक डालिए शक्कर डालिए टेश्टी बनाना आपके हाथ में है पर हमने यहाँ पे फ्रेस्ट जूस तैयार करके आपको दिखाया है अगर आज की मेरी यह जूस की रेश्टी आपको अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए कमें करना मत भूलिए धन्यवाद